है है गाइस गुड मॉर्निंग वैलकम तो माई यूटूब चैनल आएम राहूल कम बैक दोस्तों आप सब कैसे हैं गाइस अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो रेड बिटन दबा के चैनल सस्क्राइब कर लिजे बैल आइकन दबा के नोटिवशन आपको मिल सेके और हर दिन अगर आपको ड्राइबिंग से रिलेटेड या में अगेनिकल से रिलेटेड या से रिलेटेड इस तरीकी जानकारी चाहिए तो आप मुझे ही को इस्टा पे फॉलो कर लें लर्निंग्टो ड्राइब राहूल मित्तल के नाम से मेरी परफाइल यह का लिंग में क्या नाम आपका निशिका ओके और कौन से डेया आज आपको फॉर्ट कौन कौन सी गेर में अभी तक आपने कार को चलाया है फर्स्ट डे आपने किस चीच की प्रेक्टिस करी थी थी रोपना स्टार्ट करना कितनी बाल लगबग रोका था हाफ एनर में कार को रूखना और बढ़ाना और सेकंड डे क्या सीख आपने रिवर्स करना थर्ड डे क्या सीख रही है कौन कौन से गेर में भी आज आपने कार को चलाया है थर्ड और फॉर्ट फर्स्ट और सेकंड भी तो कहा जाएगा ना फर्स्ट सेकंड थर्ड और फॉर्ट अभी किस रूट पे चल रहे हैं लोग बंदी वाला सर्वोदेने गर वाला है ना तो अभी आपको कित्ते पर्फेंटेश ड्राइविंग समझ में आ गई है 30-40 ओके आप कमफर्ट है ठीक है तो गाइस आज इतको थर्डे बट आज मैं इनको डबल क्लास दे रहा हूं कि कल मैं नहीं आप आया था जिसकी वज़े से आज डबल क्लास करा रहा हूं तो डे वैसे थर्डे बट क्लास फॉर्ट हो जाएगी अभी कौन से गेर में हैं है फिर बुब नहीं आया था रैट वाला था आको त्वज़ लाट पी आ गया था गेर वाला जाट और डए कर नहीं आया जिस वक्त हमें एकिलेटर की स्वें य्पिल ना उस व्होंपा पर लेकिया कर ओफिर लाइन चेंज किए लाइन को भीर की ठीक is आपने पिता है किया किया धीर से लेफ्ट की तरफ दबागी खीच दिया है नहीं है ऐसे नहीं करना होता अभी मैं बताता हूं बढ़ाई खीचे अभी जब थर्ड गेर डलवाँगा तो ध्यान देना केर पैटन पे बीच वाली लाइन में रखो बीच वाली हाँ थोड़ी स्पीड बढ़ाओ और अभी राइट वाला पैर ब्रेक पे लेकिया और ट्वेलो क्लॉक पे पकड़ो पहले इसको न्यूटल करो अब सेंटर में ज अब लेफ्ट लाओ अब पीछे डालो यह सेकेंड यह तरीका होता है इससे पहले कैसे डालती थी आप पूरा लेफ्टी दबा देती थी थार्ड गेर में तो गेर बॉक्स खराब हो जाएगा ठीक है चलो अभी स्पीड बढ़ाओ हाँ स्पीड बढ़ाओ अब राइट बला पेइर ब्रेक पर लाओ और ट्वेण प्लाओ पे चलो झालो क्लच जाणेदो चलो कल चलो ममेश लहाराता नहीं है ठीक है और राइट बेइर ब्रेक पर लाने से यह खता है कि जो आपका लेफ पार तो राइट बीचे प तो वो भी मुवमेंट में आ जाता है, जिस्से की गाड़ी, इस्पीट बढ़ जाती, लहराने लगती, साउंड करने लगता है, इंजन, लॉंग पुछ करो, लॉंग, जाओ चलो, दिरे-दिरे, हाँ, दिरे-दिरे-दिरे, जाने दो, हाँ, आराम से, हाँ, बढ़ाओ, करना चाहिए था, क्लस दबा के सेकंड गेर कर लेना चाहिए था, ठीक है, यह चीजे फटा-फटा होनी चाहिए, वरना इंजन बुछ जाएगा, अभी राइट वाला पैर ब्रिक पे ले क्या हो, और गाड़ी हलका सा लेफ्ट दबाओ, गाड़ी लेफ्ट सीधा चलना है, लाइन नहीं चेंज करना है, अगर लाइन चेंज करोगे तो यह सिक्स लाइन का रोड है, लोग डिश्टब होंगे, लॉंग हाउन पुछ करो, बज जाने दो धीरे से, जाओ, बढ़ाओ जाओ, स्पीड बढ़ाओ, अपनी लाइन में आ जाओ, धीरे से देखके, देखके अब आपने लेफ्ट ओ शिट, अपने मिररी नहीं चेक किया, लेफ्ट वाला देखा था, क्यों नहीं देखा भई, अगर आप गाड़ी लेफ्ट दबारी ही, तो कहां पे देखोगी, राइट वाला मिरर देखोगी है, लेफ्ट वाला, तो फिर कैसे पता चलेगा, अब व वाइट लाइन से बाहर निकल गई, इस दोनों वाइट लाइनों के बीच का एरिया कितना होगा, कितनी चोड़ाई है, नहीं आइडिया, आठ फिट है, ठीक है, आठ फिट चोड़ा है ये, और हमारी कार साड़े पाँट फिट चोड़ी है, दो फिट और एस्ट्रा लेके साड़े साथ फिट, तो इस लाइन से बाहर नहीं निकलना है, चलो अभी स्पीड मेंटेन करो, अब फिर लाइन से बाहर निकल गई, आप निशी का साड़ मिरर क्यों नहीं चेक करती हैं, साड़ मिरर क्यों नहीं देखती हैं, स्कूटी चला लेती हैं, तो स्कूटी में सा अभी कदार चट्टे चमाय है या हर सेकेंड में तो फिर वही चीज तो इसमें भी लागू हो रहा है ना उसके चार गुना गाड़ी बड़ी है लंबी है हर एक चीजे पावर जादा है तो उससे जादा मिरर चेक करना चाहिए कम तो फिर आपकी लेफ्ट वाले मिरर पे तो नजर ही नहीं जाती है जो कि बहुत ज्यादा ज़रूरी है राइट में आप बैट़ी और राइट में नहीं भी देखोगी तो भी चलेगा बट अगर लेफ्ट वाले मिरर को नहीं चेक करोगी तो लेफ्ट से जो बंदा आ रहा है वो कैसे पता चलेगा कहां से दिखेगा को इस लुकिंग ग्लास से भी दिख सकता है अगर आप इस लुकिंग ग्लास को बीच वाले को देखोगे तो यहां से भी आपको बैक साइट का अंदाजा मिल जाएगा लेकिन इसके लिए बार-बार आपको नजर डालनी पड़ेगी अभी लेफ्ट का सिखनल दो जाने दो धीरी दिरे चलते रहो हां स्पीड बढ़ाओ अभी लेफ्ट रखो ज्यादा राइट नहीं जाना है हलका साथ स्पीड मेंटेन करो और मां गाड़ी बंद हो जाएगी थार्ड गेर में न इसलिए बस चलने दो बीच वाली लाइन में रखो और स्पीड मेंटेन कर अब ही जैसे आपने सिगनल दिया तो सीदा सीदा जब हम सिगनल लेते तो बंद करना पड़ता है और जब आपको ठीक है बीच वाली लाइन में रखो अभी लाइन नहीं चेंज करना है अभी राइट का सिगनल देना है आपको ठीक है चलो आप सिगनल दो राइट का राइट वाला पैर ब्रेक पिला और क्लस दबा के सेकंड गेर करो वेरी गुड अभी दीरी दीरे लाइन चेंज करना है लाइन चेंज करो यहां से यूटन मारना है यूटन करते वक्त राइट वाले मिरर एक्सिलेटर नहीं लेना निशी का ब्रिक पर रहे रह खके आराम से बहुत स्लो हाँ आप राइट टन करो आगे जाके फुल कात दू फुल मिरणा डां भाड़े जी다ा ते ले यही दीरा दी दीरे आप एक बार को आख बंद भी कर लो तो भी कोई दिक्कत नहीं क्योंकि आख खुली कि तो सामने नजर आ रहा है पर इतना अच्छा व्यूस लेफ्ट वाले मिरर में आता है नहीं आता है अभी इंजन क्या कह रहा है ठाट गेर डालो चलो जाओ बढ़ाओ अब देको लाइन चेंज कर दी है चेंज हो गयी नहीं हो गई गेर बदलते टाइम क्या लाइन चेंज होना चाहिए चलो करो लेफ्ट का सिगनल दो यही से लेफ्ट टन कर लो आराम से हमां तन करो कहां जारी हों अरे क्या हुआ कहां खोई पड़ी हो इसको फॉर्ष्ट गिर में करो अभी अभी मैंने पूरी गाड़ी कंट्रोल कर रखी अग्लेस दबाके चलो नीचे उतारो गाड़ी उतारो अब इतना लेट अगर करो कि कहां पर रोड और कहां गाड़ी लेके आ गई हो मैंने तीन बार आपको टोका कि आगे से लेफ जाना है चलो हल्का राइट रखो हाँ देखो नजर हटी दुरगटना गटी सेगंडों का खेल होता है वापस लेफ्ट आ जाओ लेफ्ट अब आप देखो नहीं देखती इसलिए आपको पता ही नहीं चलता है कि आपके लेफ्ट में कितनी जगे है इस लेफ्ट वाले मिरर के बगर आप कार नहीं चला पाओगी देखोगी तो आपको एक्शुल पता चल जाएगा कि आपके लेफ्ट में कितना स्पेस है अभी सेकंड गेर करो अपने अंधर ठीक है थोड़ी सी फूर्ती रखो अभी कितनी वीडियो देखिए आपने कम से कम 20 से 50 वीडियो देखो क्योंकि 15 साल का एक्ष्पिरेंस 15 दिन गेर पैटन वगेरा इस्टेरिंग वगेरा इनका सारा चीजी किलियर हो जाएगा है ना तो जादा से जादा वीडियो देखने की कोशिश करो राइट अखो राइट और आपकी 99 परसंट नजर इधर रहनी चाहिए अब वह आप डिसाइड करोगी कि कैसे देखोगी अब य कि जो फ्लैक रॉड लग अब देखो देखो गाड़ी कहा जा रही है देखा अभी छू जाती राइट में आप बैट यह तो राइट में नहीं भी देखोगी तो भी चलेगा क्योंकि राइट साइड वाला सामनी से जो आ रहा है वो नोटिस कर रहा है आपको वह 50 परसंट कॉपरेट कर रहा है और जो लेफ्ट में बंदा है वो कौन कॉपरेट कर रहा है उसको 100 परसंट आपको बचाना है ठीक है अभी आगे से राइट जाना है तो उसके लिए क्या करेंगी आप राइट जाने के लिए क्या करेंगी पहले राइट का सिगनल देंगे फिर अभी राइट काटना है, चलो, काटो राइट, अभी सीधी करो, बढ़ाओ स्पीड, देखो गाड़ी कहां जा रही है, स्पीड मेंटेन करो, फटा फट, चलो रेस करो, जाओ, जल्दी से, अभी यहां पर आप राइट में ही अपनी गाड़ी रखो, क्योंकि लेफ्ट में इ डालो, गुड, वैरी गुड, चलो, छोड़ो, जाने दो दीरी-दीरे, चलो, एकदम स्ट्रेट, अपने घर की तरब चलो, कितने किलोमेटर होने वाले हैं, अंजी, तो मैंने कितने पर दिया था आपको, 80 पर, तो कितने किलोमेटर हो जाएंगे, अभी, 20, हाफ एनार या 10 किलोमेटर, वानार या 20 किलोमेटर, तो आपको जो टाइम है, वो हो गया है अभी, जब घर पहुचोगी, तो लगब मुझे लग रहा है, मतलब आपने 55 मिनट में 20 किलोमेटर चला लिया है, जो कि एक गंटे में आपका, अगर एक गंटा लेकिन जिस तरीके साफ आपने 3rd फूर्थ गेट में चलाया है, इसलिए आपकी किलोमेटर जल्दी कंपलीट हो गया, जब तक आप घर पहुचोगी, तब तक आपके 5 मिनट अभी 20 हो रहा है, 1220, 1225 तक आप घर पहुच जाओगे, कुछ सीखने को मिला आज आपको, क्या मिला, ब्रिक पेपेर रखो, जाओ हौन बजाओ, चलो, अभी इंजन क्या कह रहा है, तो कर लो, जितना जादा गेर चेंज करोगी, उससे गेर की पैक्टिस हो जाएगी आपकी भई, हैविट पढ़ जाएगी, हैविट चलो जाओगी आप, अभी फिर स्पीड मेंटेन करो, फिर गेर चेंज कर लेना थर्ड, जाने दो, राइटी रखो, राइटी रखो, लहराओ मत, ताकि वो अब लेफ्ट से निकल जाए, चलो बढ़ाओ, अगर आप तुरंट अभी लहरा देते तो फिर डिश्ट अब हो जाता है, एक लाइन में जिस लाइन में हो, उसी लाइन में चलते रहो, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेर करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताए, वीडियो कैसा लगा, अगले वीडियो में फिर मिलते है, जैहिन बंदे मात्रम, थोड़ा सा इधर देखो, बस,